तो फिलहाल हम जो क्वेश्चन ले रहे हैं वो इस टॉपिक से है, वॉल्यूम एंड Surface Area से, और ये सारे टॉपिक हम लोग वन बाय वन कवर कर रहे हैं और कुछ टॉपिक्स हो चुके हैं। तुम प्लेलिस्ट में जाओ और वहाँ जाके top ten best question select किया गया है हर टॉपिक के लिए, उसको सॉल्व कर लेना। सारे इंपॉर्टेंट, सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चलो लेते हैं क्वेश्चन। तो देखो क्वेश्चन जो हम लोग ले रहे हैं वो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। एक बौछार में पाँच सेंटीमीटर बारिश होती है और 1.5 हेक्टेयर ज़मीन पर गिरने वाले पानी की मात्रा कितनी होगी। तो जैसे मान लो चलो ये तुम्हारी ज़मीन है, ठीक है। अब इस ज़मीन पर जब बारिश होती है तो क्या होता है ना, जब इस पर पानी भरना शुरू होता है, पानी भरना शुरू होता है तो वो किसी ऊंचाई तक भर जाता है, ठीक है। तो मान लो कि वो इतनी ऊंचाई तक भर गया पानी, तो उसी ऊंचाई को वो कह रहा है पाँच सेंटीमीटर। विज्ञान में जब इससे संबंधित जब न्यूज़ आता है ना तो वो कहता है तीन सेंटीमीटर बारिश हुई, पाँच सेंटीमीटर बारिश हुई। इसका यही मतलब है कि जो बारिश हुई वो पाँच सेंटीमीटर ऊंचाई तक गई। अच्छा, अब एक बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ये जो हेक्टेयर है भाई ये क्या है, लिखा गया है पाँच हेक्टेयर। देखो हेक्टेयर ना क्षेत्रफल की मात, आ, का मात्रक होता है, तो तुमको इस हेक्टेयर को बदलना पड़ेगा मीटर स्क्वायर में या फिर सेंटीमीटर स्क्वायर में, क्योंकि ये जो दिया गया है ये पाँच सेंटीमीटर दिया गया है, ठीक है। तो हेक्टेयर तो वैसे भी एरिया का यूनिट होता है, तो जाके तुमको याद रखना पड़ेगा कि एक हेक्टेयर में कितना मीटर स्क्वायर या सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। तो एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर इज इक्वल टू होता है दस हज़ार मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये तुम्हारा मीटर स्क्वायर पता चल गया। तुम एक और काम कर सकते हो, ये जो सेंटीमीटर है ना इसको मीटर में कन्वर्ट कर दो। कैसे? पाँच गुणे दस के घाते माइनस दो, ये हो जाएगा मीटर। ध्यान रखना जब भी सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करते हैं इससे गुणा कर देते हैं दस के पावर माइनस दो से, या फिर तुम ऐसे जो भी अंक लिखा हुआ है लेफ्ट से दशमलव के दो अंक तक शून्य लगा दो, मतलब ऐसे हो गया काम। सॉरी, मतलब पाँच से दो बार लेफ्ट जाओ और दशमलव लगा दो, तो ये हो जाएगा तुम्हारा मीटर। चलो ठीक है, इसका सीधा मतलब होता है कि जो सेंटीमीटर का यूनिट है, मतलब जो मात्रा है, उसको तुम सौ से डिवाइड कर दो तो वो मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। एक दशमलव पाँच हेक्टेयर को तुम मल्टीप्लाई करोगे दस हज़ार से, क्योंकि तुमको इसको कन्वर्ट करना है मीटर स्क्वायर में, तो ये तुम्हारा हो जाएगा एक, एक, ये एक जीरो दशमलव से गायब हो जाएगा, तो पंद्रह के आगे तीन जीरो बचेंगे, पंद्रह हज़ार मीटर स्क्वायर हो जाएगा। चलो अब बात करते हैं कि हम लोग को जो निकालना है वो है पानी की मात्रा। तो असल में जो पानी की मात्रा होती है उसको वॉल्यूम कहा जाता है, ठीक है। वॉल्यूम मतलब आयतन, इसका ये मतलब है कि वो आयतन पूछ रहा है। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है? देखो बेसिक फॉर्मूला जो होता है सभी लोग जानते हैं, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, L into B into H. तो लंबाई गुणे चौड़ाई को ही तो हम एरिया कहते हैं, तो तुम्हारा फॉर्मूला बन जाएगा एरिया गुणे ऊंचाई, ठीक है। अब एरिया अभी भी तुम निकाले हो <clears throat> कितना निकाले हो? पंद्रह हज़ार, यहाँ पे लिखा हो पंद्रह हज़ार, उसमें तुमको ऊंचाई से गुणा कर देनी है। ऊंचाई तुम अभी भी निकाले हो, ठीक है। तो तुम क्या करो, पंद्रह हज़ार में किससे गुणा कर दो, पाँच गुणे दस के घाते माइनस दो से गुणा कर दो, तो ये माइनस दो से दो शून्य कट जाएगा, तुम्हारा बच्चा डेढ़ सौ और पाँच यहाँ पे बचा। उत्तर आएगा तुम्हारा मीटर क्यूब में। अब डेढ़ सौ में पाँच से गुणा करके जो उत्तर आएगा मीटर क्यूब में, वही तुम्हारा हो जाएगा पानी की मात्रा, मतलब उतना मीटर क्यूब पानी यहाँ पे कलेक्ट हुआ था। समझ में आ गई बात? चलो तो आंसर कमेंट करना कितना आया।